Hello Students, Welcome to Python Shorts, आज क्या हमारा टॉपिक है, Immutable and Mutable Data Types in Python, तो Mutable का मतलब क्या होता है, ऐसे Data Types जिनको Create करने के बाद हम लोग उसमें कुछ Add भी कर सकते हैं, Modify भी कर सकते हैं, कुछ Delete भी कर सकते हैं, लेकिन Immutable ऐसे Data Types अगर एक बार Create कर दियें, तो उसके बाद हम लोग उसमें वो Rigid है, तो Category आपके सामने है, Number, String and R, Immutable और Mutable में आता है, List, Dictionary and Set, तो Simple से Example है, अगर मेरे पास Data है, 1, 2, 3, मैंने एक List generate की, अगर मुझे कुछ Add करना है, Create करने के बाद कर सकता हूँ, मुझे कुछ Delete करना है, वो भी कर सकता हूँ, मुझे कुछ Value को Change करना है, Modify करना है वो भी कर सकता हूँ, That is called a Mutable Data Type, तो Interviews में, काफी अबर पूछा जाता है, तो Note कर लेना, Thank You